नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास जो टीवी आया है दोस्तों वो नेट कंपनी की टीवी है और इस टीवी में जो तकलीफ़ है दोस्तों वो हम आप सभी को ऑन करके दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो मेन कॉर्ड है हम इसे लाइन के साथ कनेक्ट करके देखते हैं इस टीवी पर हमें कौन सा प्रॉब्लम देखने को मिलता है जिसकी वजह से हमें कस्टमर रिपेयर के लिए दिया गया है। तो जैसे ही हम इसे लाइन दे चुके हैं तो दोस्तों लाइन जैसे ही हम टीवी पर दे चुके हैं और हमें white screen देखने को मिलता है और साथ साथ रिटेस्ट लाइन भी हमें देखने को मिल रहा है टीवी पर। तो इस टीवी पर कौन सा प्रॉब्लम है और कहाँ से फॉल्ट है दोस्तों आज बारीकी से हम जानेंगे और इसे रिपेयर भी करेंगे दोस्तों। इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पर अगर पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को फुल देखने के बाद आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम इस टीवी को हम सबसे पहले खोलते हैं और खोलने के बाद हम देखेंगे कौन सा पार्ट्स इसमें खराबी है जिसकी वजह से हमें रिटेस्ट लाइन और white screen की प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो चलिए हम सबसे पहले टीवी को हम खोल लेते हैं। तो दोस्तों टीवी खुल चुका है और आप देख सकते हैं इसमें सीआरटी बोर्ड जो लगा हुआ है दोस्तों हम इसे बाहर निकाल चुके हैं। और ये जो पीसीबी बोर्ड है दोस्तों, इस पीसीबी बोर्ड से हमें कोई भी वायर जला हुआ या कोई भी फॉल्ट हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों हम चलिए मल्टीमीटर की सहायता से हम इसे बारीकी से चेक करेंगे और एक एक पार्ट से हम अच्छी करके दिखाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को जो है भगा भगा के मत देखिएगा। इस वीडियो को अगर आप फुल वॉच कर लेते हैं दोस्तों तो इस तरह की प्रॉब्लम को आप चुटकियों में रिपेयर कर सकेंगे। तो चलिए सबसे पहले जो है दोस्तों हम बारीकी से इसे जानते हैं, इसकी जो सप्लाई है दोस्तों उसे चेक करना है और किस जगह फॉल्ट है इसे भी हम रिपेयर करके आज क्लीन करके दिखाएंगे दोस्तों। बोर्ड है दोस्तों इस तरह से हम क्लीन कर चुके हैं और इसमें सप्लाई हम पहले चालू करेंगे और उसके बाद हम कौन सा सप्लाई हमें चेक करना है बारीकी से एक एक पार्ट्स को हम दिखाएंगे। तो दोस्तों सर्किट जो है पीसीबी बोर्ड हम इस तरह से रख चुके हैं जो कि आप सभी को हम अच्छी तरह से दिखा सके इस पर कौन सा पार्ट्स ख़राब है जिसकी वजह से white screen आने के साथ रिटेस्ट लाइन आती है। तो दोस्तों इस रीजन में आप थोड़ी सी ध्यानपूर्वक देखने की ज़रूरत है। तो हमारे पास डिजिटल मल्टीमीटर है जो कि हम 200 रेंज पर हम इसे सेट कर लेंगे और एक सिरा जो है दोस्तों माइनस और प्लस दोनों सिरा देख सकते हैं और इसका एक सिरा जो है दोस्तों ग्राउंड कहीं भी कर देना है दोस्तों। तो हम सबसे पहले ग्राउंड जो है हम यहाँ जो है दोस्तों इस जगह कर देते हैं, इस जगह।
इस जगह हम ग्राउंड कर देंगे। डी आर्थिंग के साथ ग्राउंड कर चुके हैं। अब इसकी टेस्टिंग करना है, तो चलिए हम किस तरह से टेस्टिंग करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों पीसीबी बोर्ड पर हम लाइन दे चुके हैं और आप फिगर पर देख सकते हैं white screen हमें अभी भी दिखाई दे रहा है। तो चलिए अब एक एक वायर हम एक एक वोल्ट की सप्लाई जो है दोस्तों हम चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले 110 की वोल्ट जो है हमें उसे चेक करना है। तो यहाँ हमें जो 110 वोल्ट की सप्लाई है ये पूरी तरह से क्लीन है दोस्तों, इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं है। अब दूसरी जो सप्लाई है दोस्तों 22 वोल्ट की सप्लाई, ये भी पूरी तरह से क्लियर है, इसमें कोई भी फॉल्ट हमें देखने को नहीं मिलता है। अब तीसरी जो सप्लाई है दोस्तों ये 12 वोल्ट की सप्लाई है, यहाँ भी क्लियर है, इसमें भी कोई फॉल्ट नहीं है। और चौथी जो सप्लाई है दोस्तों साउंड आईसी की, वो भी सप्लाई हमें 16 वोल्ट हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों इस यहाँ की जो चारों सप्लाई है दोस्तों ये पूरी तरह से फिट में है, इसमें कोई भी फॉल्ट हमें देखने को नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं नज़दीकी से दोस्तों यहाँ इस जगह 110 वोल्ट की जो सप्लाई है ये सही है। दूसरा नंबर पर जो पिन पैर है दोस्तों ये 27 वोल्ट देखने को मिलता है, ये भी सही है। तीसरा नंबर जो है दोस्तों ये 12 वोल्ट की सप्लाई यहाँ 11 वोल्ट हमें देखने को मिलता है, ये भी सही है। और चौथे नंबर पर जो 16 वोल्ट हमें साउंड आईसी की ओर सप्लाई ले जाया जाता है वो भी सप्लाई सही है। तो दोस्तों हमारी जो पीसीबी बोर्ड है दोस्तों ये सारी सप्लाई सही है। अब जो है दोस्तों एसटी की ओर हमें एसटी पर हमें सप्लाई को कनेक्ट करके देखना है। तो यहाँ जो 110 वोल्ट की सप्लाई है एसटी पर हमें यहाँ भी देखने को मिलता है। अब जो है दोस्तों यहाँ हमें बेस बोर्ड पर हमें थोड़ी सी ध्यान दे से देखना है। इसकी जो सप्लाई है दोस्तों यहाँ से जो दोस्तों 180 वोल्ट की जो सप्लाई है तो हमें चेक करना है। तो दोस्तों यहाँ मल्टीमीटर को हम सामने कर लेते हैं ताकि दिखाई दे अच्छी तरह से। तो यहाँ एक नंबर पिन पर जो है दोस्तों ये ग्राउंड है, यानी कि इस पर कोई भी सप्लाई हमें देखने को नहीं मिलता है, ये क्लियर है। अब दूसरी जो सप्लाई है दोस्तों यहाँ एच वोल्ट हीटर वोल्ट की सप्लाई है, जो कि हमें इसमें डीसी पे दिखाई नहीं देगा दोस्तों, ये सही है। अब तीसरी नंबर पर जो है दोस्तों 180 वोल्ट की सप्लाई है, जो कि हमें ड्रॉप दिखाई दे रहा है। यहाँ डेढ़ वोल्ट के करीब हमें दिखाई दे रहा है। इसका जो 180 वोल्ट की सप्लाई है दोस्तों यहाँ ड्रॉप दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों सर्किट जो है दोस्तों इस सर्किट जो यहाँ से निकला है इस जगह हमें एक बार फिर से चेक करके देखना है। तो चलिए हम यहाँ भी चेक करके देख लेते हैं। एक नंबर पिन पर जो है दोस्तों ये ये 180 वोल्ट की सप्लाई है, जो कि हमें यहाँ डेढ़ वोल्ट के करीब दिखाई दे रहा है।
अब चलिए दोस्तों, यहाँ जो 180 वोल्ट की सप्लाई है दोस्तों, कहाँ से सर्किट ये आया है दोस्तों, उसे हमें मिलाना है। तो यहाँ 180 वोल्ट की सप्लाई इस जगह एक डायोड से दिया हुआ है और यहाँ से एक जम्फर लगाया हुआ है और एसटी का 10 वोल्ट सप्लाई हमें देखने को मिलता है। और यहाँ से ये जो सर्किट आया है दोस्तों, यहाँ भी हमें चेक करना है। तो यहाँ भी हमें 110 वोल्ट दिखाई दे रहा है। और यहाँ से एक डायोड लगाया हुआ है, जो डायोड के, डायोड पर हम कनेक्ट करके देखेंगे तो यहाँ 110 वोल्ट यहाँ भी हमें दिखाई दे रहा है। अब इस डायोड से सर्किट जो है दोस्तों यहाँ इस जगह आया है। आप ध्यानपूर्वक देखेंगे दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा नहीं लगे तो चैनल को अनसब्सक्राइब ही रखना। तो दोस्तों यहाँ से जो सर्किट आया है दोस्तों डायोड से, यहाँ देख सकते हैं ये इस जगह यहाँ हम कनेक्ट करते हैं जैसे ही मीटर को, यहाँ डेढ़ वोल्ट की सप्लाई हमें देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से एक जम्फर वायर कनेक्ट करके हम इसे फिर से दोबारा टीवी को ऑन करके देखेंगे। तो चलिए दोस्तों हम सबसे पहले सोल्डरिंग आयरन की सहायता से यहाँ से एक वायर जम्फर करने के बाद हम फिर से दोबारा टीवी को चालू करके देखते हैं। इस तरह से एक छोटा सा वायर ले चुके हैं। अब चलिए हम यहाँ इस डायोड से जो दोस्तों प्लस पॉइंट जो निकला हुआ है 180 वोल्ट की सप्लाई, हमें इस जगह एक वायर को सॉल्ट कर देना है इस तरह से। अब जो है दोस्तों तीसरे नंबर पर जो जो ये पिनअप है दोस्तों, इस पिनअप के यहाँ इस जगह हम सॉल्ट कर देंगे। अब जो है दोस्तों टीवी को हम दोबारा से फिर से हम स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के बाद हम मल्टीमीटर के द्वारा फिर से 180 वोल्ट की सप्लाई हम आप सभी को हम चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए हम सबसे पहले पावर ऑन कर लेते हैं, जो कि टीवी पावर ऑन हो चुका है। अब मल्टीमीटर पर फिर से हम एक नज़र डालेंगे दोस्तों, हम 200 की रेंज पर फिर से हम दोबारा सेट कर लेंगे और एक कहीं भी ग्राउंड कर देंगे दोस्तों, जो कि हम टीवी के बॉडी ग्राउंड पर ही हम माइनस सिरा को हम लगा चुके हैं। अब 200 वोल्ट की सप्लाई हम जो है दोस्तों चेक करने वाले हैं और मल्टीमीटर पर हम 200 की रेंज पर हम सेट कर चुके हैं। अब पल्स पॉइंट हम जैसे ही यहाँ कनेक्ट करते हैं दोस्तों, यहाँ सप्लाई आप देख सकेंगे 180 वोल्ट की सप्लाई हमें 178 वोल्ट हमें देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अब अब टीवी की ओर हम ध्यान देंगे दोस्तों। चलिए हम टीवी की ओर हम जाके देखते हैं दोस्तों टीवी की आगे फेस पर अब क्या स्थिति है टीवी की। तो हम सबसे पहले मीटर को हम साइड कर लेंगे और टीवी को हम थोड़ी सी हम मोड़ देंगे इस तरह से। ये दोस्तों टीवी को हम दोबारा से स्टार्ट करके देखते हैं दोस्तों, इसमें लाइट जो है एस से घटा हुआ था। अब हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो दोस्तों टीवी जो है दोस्तों पूरी तरह से क्लीन हो चुका है, इस पर कोई भी प्रॉब्लम हमें अब देखने को नहीं मिलता है। आगे जो दोस्तों था रिटेस्ट लाइन आ रही थी और white screen वो क्लीन हो चुका है, टीवी पर कोई भी फॉल्ट अभी हमें देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक अगर हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो नहीं किए हैं तो जाके इंस्टाग्राम और फेसबुक आईडी को भी फॉलो कर सकते हैं, आई बटन पर उनका लिंक मिल जाएगा। इसी के साथ हम मिलते हैं अगले नई टॉपिक और नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।